रेनॉल्ट अपनी पहली इलेक्ट्रिक कार लाने की तैयारी कर रही है। रेनो की पहली electric car Renault Kwid EV होने वाली है, जिस पर कंपनी तेजी से काम कर रही है। इसके साथ ही कंपनी ने इसकी टेस्टिंग शुरू कर दी है। इसे टेस्टिंग के दौरान हाल ही में स्पॉट किया गया है, जिससे इसके कुछ फीचर्स सामने आए हैं। आइए जानते हैं कि यह किन फीचर्स के साथ आने वाली है। Renault Kwid EV के जिस मॉडल को टेस्टिंग के दौरान स्पॉट किया गया है, उसमें सामने की तरफ लेड डीआरएल्स नई जनरेशन वाली डस्टर जैसी दिखती है। गाड़ी के सामने की तरफ चार्जिंग पोर्ट देखने के लिए मिला है। बाकी चीजों की बात करें तो इसमें split headlamp setup, closed off grille, single wiper और रग्ड बम्पर डिजाइन देखने के लिए मिला है। साइड प्रोफाइल में चौकोर wheel arch, door side trim और पारंपरिक डोर हैंडल देखने के लिए मिला है। इसके अलावा पीछे की तरफ Renault Kwid EV में rear wiper, integrated spoiler, shark fin antenna और नुकीले टेल लैंप देखने के लिए मिली है। Renault Kwid EV में 10 इंच का टचस्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम और 7 इंच का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने के लिए मिलेगा। साथ ही मिनिमलिस्टिक सेंटर कंसोल, तीन spoke multifunction steering wheel, circular AC vent, एक stubby gear lever, contrasting white highlights, dual tone interior theme जैसे फीचर्स देखने के लिए मिल सकते हैं। पैसेंजरों की सुरक्षा के लिए इसमें electronic stability control, hill start assist, front और rear parking sensor, driver attention alert, rear parking camera और tyre pressure monitoring system, lane keeping assist, traffic sign recognition और इमरजेंसी ब्रेकिंग सिस्टम, अडास जैसे फीचर्स देखने के लिए मिलेंगे। अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में Renault Kwid EV के दो वेरिएंट ऑफर किए जाते हैं। इसकी टॉप वेरिएंट छब्बीस आठ के डब्ल्यू एच बैटरी पैक दिया गया है, जो पैंसठ एच पी और एक सौ तेरह एन एम जनरेट करती है। इसकी रेंज 225 किलोमीटर है और यह गाड़ी 13.7 सेकंड में शून्य से 100 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार पकड़ लेती है। जिस तरह से Renault Kwid EV की टेस्टिंग की जा रही है, उसे देखते हुए उम्मीद है कि यह जल्द ही भारतीय मार्केट में लॉन्च हो सकती है। यह एंट्री लेवल ईवी सेगमेंट में एंट्री करेगी। भारत में इसकी कीमत 11 लाख रुपए की शुरुआती कीमत में आ सकती है।